जीने के बहाने लाखों हैं, जीना तुझको आया ही नहीं।
1980-90 के दशक की एक ग्लैमरस एक्ट्रेस जिसकी हंसी जैसे फिजाओं में बहार ला देती थी।
फिक्र न कर प्यारे, उठा नजर प्यारे, हंसी हूँ मैं।
5 फीट 7 इंच कद, बोल्ड सेक्सी अंदाज और नशीली आंखें, जिनकी खूबसूरती के लाखों दीवाने थे।
आंखों में क्या है तेरा नशा है, होठों पे तेरी कहानी है।
इन्होंने 21 साल की उम्र में मिस इंडिया का खिताब अपने नाम करने के बाद फिल्मों में एंट्री की। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इनकी पहली ही फिल्म का एक हॉट सीन इतना बोल्ड था कि किसी ने इसे एक गंदी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया और फिर हंगामा मच गया। क्या आपको पता है कि इन्होंने अपनी दूसरी ही फिल्म में एक नेगेटिव किरदार अदा किया और Filmfare best supporting actress का अवार्ड अपने नाम कर लिया?
मैंने तुम्हें और तुम्हारे प्यार को पाने के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं और अगर कोई मुझसे मेरा प्यार छीनने की कोशिश करेगा तो मैं अपनी जान पर भी खेल जाऊंगी।
और क्या आप यकीन करेंगे कि इन्होंने अपने करियर के बर्बाद होने का इल्जाम बॉलीवुड के तीनों सुपरस्टार खान्स पर लगाया और एक बड़ा विवाद खड़ा हो गया। तो कौन थी ये अदाकारा, क्या थे इनसे जुड़े विवाद, बताएंगे और भी बहुत कुछ। आप बने रहिए हमारे साथ।
बिना पैसा दिए न गया प्यार मिलना, ये सौदा नगद का उधार मिलना। छम छम।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं WoPuraneDin. दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं एक्ट्रेस sonu walia की। दोस्तों, क्या लंबाई भी किसी अभिनेत्री के लिए मुश्किल का सबब बन सकती है और क्या उसका करियर खराब कर सकती है? अगर आपको लगता है कि नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो आज हम अपने इस शो में आपको सलमान खान के साथ काम कर चुकी एक ऐसी ही एक्ट्रेस के बारे में बताएंगे जिनके लिए इनकी हाइट मुश्किल बन गई। अपनी लंबाई के चलते इस अभिनेत्री को कई बड़ी फिल्मों से हाथ धोना पड़ा, जिसके चलते इन्हें बी ग्रेड फिल्मों में काम करना पड़ा।
अब मैं समझ गई हूँ कि तुमने मुझे इस फिल्म की शूटिंग में आने से क्यों मना किया। तुमने मेरे साथ बेवफाई की है। क्यों, क्यों अभिषेक?
खास बात यह है कि ये अभिनेत्री मिस इंडिया का खिताब अपने नाम करने के बाद बॉलीवुड में दाखिल हुई थी, लेकिन फिर भी इंडस्ट्री में इनका करियर कुछ खास नहीं चल पाया। हम इनके फिल्मी करियर के उतार चढ़ाव की बात करें उससे पहले चलिए जानते हैं कौन थी sonu walia और कैसा रहा इनका मिस इंडिया से फिल्मों में आने तक का सफर।
आंखों में क्या है तेरा नशा है, होठों पे तेरी कहानी।
sonu walia का जन्म 19 फरवरी 1964 में दिल्ली में एक पंजाबी सिख परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम सत्येंद्र सिंह वालिया था, जो कि भारतीय सेना में अधिकारी थे। इनकी मां का नाम दमनजीत कौर था, जो कि एक हाउसवाइफ थी। इनकी छोटी बहन का नाम मोनू वालिया था। इनके बचपन में इन्हें घर में सब सोनू कहकर बुलाते थे और जब ये 5th class में पहुंची तो इनके दादाजी ने इनका नाम संजीत कौर रखा। लेकिन फिर 10th में एडमिशन लेते समय इन्होंने डिसाइड किया कि ये अपना नाम सोनू ही रखेंगी और अपना नाम बदलकर एक बार फिर से sonu walia कर दिया। इन्होंने जर्नलिज्म और साइकोलॉजी में ग्रेजुएशन किया और इसके बाद इनके पिता ने इन्हें हिदायत दी कि इन्हें अपनी जिम्मेदारी अब खुद उठानी पड़ेगी। दरअसल वो चाहते थे कि ये अपने पैरों पर खड़ी हो जाएं और अपनी जिम्मेदारियां समझें। sonu walia की हाइट 5 फीट 7 इंच, गोरा रंग और तीखे नैन नक्श थे। इन्हें इसका फायदा मिला और इन्होंने मॉडलिंग शुरू कर दी। sonu walia ने साल 1985 में आयोजित miss India कंपटीशन में भी हिस्सा लिया और ये खिताब बहुत आसानी से अपने नाम कर लिया। इस खिताब को जीतने के बाद फिल्मों में इनके लिए रास्ते खुल गए और इन्होंने कई फिल्में साइन कर लीं। अगले ही साल 1986 में आई फिल्म शर्त में इन्होंने एक मॉडल का छोटा सा किरदार अदा किया, जिससे इन्हें ज्यादा फायदा तो नहीं मिला, पर फिल्म इंडस्ट्री में लोगों ने इन्हें नोटिस जरूर किया। इसके बाद इन्होंने साल 1988 में आई फिल्म आकर्षण में फिरोज खान और उनके भाई अकबर खान के साथ एज अ लीड एक्ट्रेस काम किया।
फासला रहे ना एक हो जाए, तोड़ के रस्मों।
इस फिल्म में sonu walia ने बहुत ही बोल्ड सीन दिए। उस दौर में उनके बोल्ड सीन की खूब चर्चा भी हुई, क्योंकि उस दौर में बोल्ड सीन पर्दे पर फिल्माना बहुत मुश्किल होता था। झरने के किनारे फिल्माए गए इनके एक सीन ने तो हंगामा ही मचा दिया। फिल्म तो फ्लॉप रही, मगर फिल्म से इन्हें इंडस्ट्री में एक बोल्ड और खूबसूरत एक्ट्रेस की पहचान जरूर मिल गई। इस बीच राकेश रोशन खून भरी मांग फिल्म बना रहे थे और उसी दौरान अपनी फिल्म के कलाकारों के चयन में बिजी थे। इस फिल्म के अभिनेता कबीर बेदी का चुनाव हो चुका था और उनकी हाइट को देखते हुए एक लंबी लड़की की खोज की जा रही थी और इस तरह sonu walia को इस फिल्म के लिए रेखा के साथ सेलेक्ट कर लिया गया।
तुम्हारी ज्योति ने मुझे एयरपोर्ट से फोन किया था कि वो तुम्हारे गले में अपने प्रेम का पट्टा डालकर तुम्हें यहाँ लेके आ रही है।
इस फिल्म में इन पर फिल्माया गया एक गाना जीने के बहाने लाखों हैं रातों रात दर्शकों की जुबान पर चढ़ गया और इस गाने में इन्हें काफी पसंद किया गया।
तो वहीं इसमें इन पर फिल्माए गए एक और गाने में इन्होंने स्विम सूट में कबीर बेदी के साथ पूल में अपनी खूबसूरती और फिट बॉडी से आग लगा दी।
मैं तेरी हूँ जान, तू मेरा जिया।
साल 1988 में आई ये फिल्म सुपर डुपर हिट रही और इन्हें इस फिल्म के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला। लेकिन सोनू को करियर के लिहाज से इससे ज्यादा फायदा नहीं हुआ क्योंकि ये एक नेगेटिव किरदार था, जबकि फिल्म की मुख्य एक्ट्रेस रेखा के लिए ये फिल्म अपने करियर के मील के पत्थर के तौर पर साबित हुई। इसके बाद इन्होंने अपना देश पराए लोग, तूफान, महासंग्राम, हातिमताई, प्रतिकार और दिल आशना है जैसी कई फिल्मों में काम किया।
बहुत गंदा, वाहियात। तुम्हें करते हुए शर्म नहीं आ रही थी, मुझे तो देखते हुए शर्म आ रही।
इन्होंने उस जमाने में सभी स्टार्स जैसे जितेंद्र, अमिताभ बच्चन, अनिल कपूर, संजय दत्त और मिथुन चक्रवर्ती आदि के साथ काम किया,
आँखों में क्या है, तेरा नशा है, होठों पे तेरी कहानी है।
लेकिन ज्यादा सफलता नहीं मिली और फिर इन्होंने कुछ बी ग्रेड फिल्मों में भी अभिनय किया, पर एक के बाद एक ये फिल्में फ्लॉप होती रहीं और इससे इनका करियर ठप सा पड़ गया। फिर इन्होंने छोटे पर्दे की ओर रुख किया और अर्धांगिनी, बेताल पच्चीसी और महाभारत जैसे टीवी सीरियल में भी नजर आईं।
वेश बदलना मेरी आवश्यकता नहीं, विवशता थी।
विवशता थी?
पर अफसोस छोटे पर्दे पर भी इन्हें वो मुकाम हासिल नहीं हुआ जिसकी इन्हें चाहत थी और हताश हो चुकी sonu walia ने साल 1995 में अमेरिका में रहने वाले प्रताप सिंह नाम के एक होटल व्यवसायी से शादी कर ली और अमेरिका शिफ्ट हो गईं। यहाँ आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताते चलें कि इंटरनेट पर कहीं-कहीं इनकी दो शादियों का जिक्र मिलता है, जहां एक पति का नाम प्रताप सिंह और दूसरे पति का नाम सूर्य प्रताप बताया जाता है और उन्हें एक फिल्म प्रोड्यूसर बताया जाता है। लेकिन ये बातें गलत हैं क्योंकि sonu walia ने सिर्फ एक ही शादी की थी और इनके पति ने साउथ की कुछ फिल्मों में एक्टर प्रोड्यूसर के तौर पर काम किया, जिसके लिए अपना नाम बदलकर उन्होंने सूर्य प्रताप सिंह रख लिया था। चलिए अब आपको बताते हैं कि बॉलीवुड में सफल ना होने का कारण sonu walia ने क्या बताया था। sonu walia ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि जब वो बॉलीवुड में नई थीं तो उन दिनों अभिनेताओं से लंबी अभिनेत्रियां स्वीकार नहीं की जाती थीं और जो लंबे एक्टर उन दिनों इंडस्ट्री में थे वो इनसे उम्र में काफी बड़े थे या अपने करियर के ढलान पर थे और साथ ही जो इनकी उम्र के नए एक्टर्स थे उनमें से ज्यादातर इनसे हाइट में छोटे थे, तो इन्हें ना तो अच्छी फिल्मों में काम मिला और ना ही अच्छे रोल ऑफर हुए।
सोनू ने ये आरोप तक लगाया कि इंडस्ट्री में इन्हें तीनों खान्स की वजह से काम नहीं मिला, क्योंकि तीनों की हाइट कम थी और कई बार तो ऐसा होता था कि साइन की हुई फिल्मों से इन्हें बिना बताए उसके अभिनेता के कहने पर बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता था, जिसके बारे में इन्हें बाद में पता चलता। अब सच्चाई क्या थी कहना मुश्किल है।
अब मैं समझ गई हूँ कि तुमने मुझे इस फिल्म की शूटिंग में आने से क्यों मना किया। तुमने मेरे साथ बेवफाई की है। क्यों, क्यों अभिषेक?
खैर, कुछ कुछ गैप्स के बाद सोनू ने फिल्मों में छोटे मोटे रोल करना जारी रखा और साल 2008 में आई फिल्म जय मां शेरा वाली में ये आखिरी बार दिखाई दी।
ये दिव्य शक्ति हमेशा तुम्हारे पास रहेगी बेटी। अब कोई पापी तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर सकेगा।
साल 2009 इनके लिए एक बड़ा दुख लेकर आया। इसी साल किडनी फेल्योर की वजह से अमेरिका में इनके पति की मौत हो गई और इस घटना से ये लंबे समय तक सदमे में रहीं और फिर लगभग 4-5 साल बाद अमेरिका से भारत अपनी बहन के पास लौट आईं। यहाँ इन्होंने अपनी बहन के पति विनीत शर्मा के साथ एक प्रोडक्शन हाउस शुरू किया और जोगिया रॉक्स नामक फिल्म का निर्माण किया। ये फिल्म साल 2015 में रिलीज हुई, लेकिन अफसोस सफल नहीं हो सकी।
देखा है जब से तुझको जान, मेरा ये दिल वही।
चलिए आपको इनसे जुड़ा एक और किस्सा बताते हैं। साल 2017 में एक बार फिर सोनू तब चर्चा में आई जब इन्होंने एक अज्ञात शख्स के खिलाफ अश्लील फोन कॉल्स करने और वीडियो भेजने की शिकायत दर्ज कराई। अभिनेत्री की शिकायत पर मुंबई के बांगुर नगर पुलिस स्टेशन में आईपीसी की धारा 354 और IT act के तहत एफआईआर दर्ज की गई। सोनू का कहना था कि इन्हें एक हफ्ते से अश्लील वीडियो और भद्दे फोन कॉल्स आ रहे थे। जब इन्हें लगा कि ये इसे अब बर्दाश्त नहीं कर सकती तो इन्होंने पुलिस की मदद ली। पुलिस ने जांच के बाद बताया कि कॉलर का नंबर अब मौजूद नहीं है और फिर जांच को बंद कर दिया गया। हालांकि इसके बाद कॉल आने भी बंद हो गए। sonu walia अब मुंबई में रहती हैं। ये फिलहाल फिल्मी दुनिया से दूर अपनी बहन और उनकी फैमिली के साथ अपना वक्त बिताती हैं। इनकी बहन की बेटी मायरा लोखंडे बिल्कुल इनकी तरह ही नजर आती हैं, इसलिए कई लोग मायरा को इनकी बेटी ही समझते हैं। दोनों साथ में कई जगह स्पॉट की जाती रही हैं। सोनू ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि इन्हें अगर वेब सीरीज या फिल्मों में एक बार फिर से अच्छे रोल मिले तो ये फिर करना जरूर चाहेंगी। सोनू अब 59 साल की हो चुकी हैं, पर पहले की तरह ही अब भी फिट नजर आती हैं। हम उम्मीद करते हैं कि sonu walia एक बार फिर से अपने फैंस के बीच दमदार किरदार करती नजर आएं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। इसी तरह के कुछ और दिलचस्प किस्से कहानियों के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Shweta Jaya Filmy Baatein को भी देख सकते हैं और यूट्यूब के thanks button के जरिए आप हमारे काम को भी सपोर्ट कर सकते हैं। हम आपको हिंदी सिनेमा के कलाकारों के अनसुने किस्से और अनजान पहलुओं से ऐसे ही रूबरू कराते रहेंगे। फिलहाल Shweta Jaya को दीजिए इजाजत। नमस्कार।